घूमना फिरना लगभग हर किसी को पसंद होता है। अपने शौक की वजह से लोग अक्सर कहीं ना कहीं घूमने जाते रहते हैं। रोज़ की भाग-दौड़ और कामकाज के बोझ की वजह से लोग अक्सर थकान महसूस करने लगते हैं। ऐसे में सुकून के कुछ पल बिताने के लिए लोग अक्सर घूमने निकल पड़ते हैं। लेकिन कई बार घूमने की वजह से हवा पानी में बदलाव होने के कारण लोगों की तबीयत खराब हो जाती है। वहीं बाहर का खाना और अन्य चीज़ों की वजह से कई बार लोग फूड पॉइजनिंग का शिकार हो जाते हैं। ऐसे में बीमार होने की वजह से अक्सर ट्रिप या वेकेशन का मज़ा किरकिरा हो जाता है। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो अक्सर किसी सफ़र के दौरान फूड पॉइजनिंग का शिकार हो जाते हैं, तो हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे टिप्स और ट्रिक्स के बारे में जिनकी मदद से आप सफ़र के दौरान होने वाली इस समस्याओं को आसानी से दूर कर सकते हैं और उनसे बच सकते हैं। अगर आप सफ़र पर जा रही हैं या सफ़र कर रहे हैं तो इस दौरान डेयरी प्रोडक्ट से दूर रहें। सफ़र के दौरान दूध, पनीर जैसी चीज़ों का सेवन कम से कम करें। ऐसे में कोशिश करें कि आप सफ़र के दौरान लाइट भोजन ही करें, क्योंकि लाइट भोजन आसानी से डाइजेस्ट हो जाती है और आपको फूड पॉइजनिंग से भी बचा सकती है। सफ़र के दौरान आप जब भी कुछ खाने जा रहे हैं तो इस बात का खास ध्यान रखें कि अपने हाथों को अच्छे तरीके से धो लें। दरअसल सफ़र के दौरान आपके हाथ और त्वचा पर कई तरह के कीटाणु और गंदगी लग जाती है, जो खाने के ज़रिए आपके शरीर में जाकर आपकी हालत खराब कर सकती है। सफ़र के दौरान कोशिश करिए कि आप प्रोबायोटिक फूड जैसे योगर्ट का सेवन करें। इसे खाने से आपको डायरिया और पाचन संबंधी परेशानियों से निजात मिलेगी। साथ ही यह सफ़र के दौरान आपको जल्दी रिकवर होने में भी मदद करेगा। सफ़र के दौरान अक्सर थकावट होने लगती है। ऐसे में आपके शरीर के लिए आराम बेहद ज़रूरी है ताकि आप रिकवर कर पाए। फूड पॉइजनिंग की वजह से आपको बार-बार वॉशरूम जाने की ज़रूरत पड़ सकती है, जिसकी वजह से सफ़र के दौरान आपका घूमना मुश्किल में पड़ सकता है। सफ़र के दौरान सबसे ज़रूरी होता है अपने आप को डिहाइड्रेशन से बचाना। ऐसे में कोशिश करें कि अगर आप कहीं जा रहे हैं तो भरपूर मात्रा में पानी पीते रहें। पानी के अलावा आप अन्य हेल्दी ड्रिंक भी पी सकते हैं। साथ ही साफ और मिनरल वाटर पिएं। इसके अलावा आप पानी को उबला कर भी पी सकते हैं।